नमस्कार, NH1 News में आपका स्वागत है। मैं हूं रंजीत ठाकुर। हाल ही में आपने देखा होगा कि एक वीडियो वायरल होती है बिश्नाह से, जिसमें एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को बह, बड़ी ही बेरहमी से मारा जाता है वहाँ पर और उसको मैन हैंडलिंग की जाती है उसके साथ। और इसको लेकर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, जो एसोसिएशंस हैं, वो काफ़ी खफा हैं और उनका कहना है कि इस पे कड़ा एक्शन लेना चाहिए सरकार को। अभी हमारे साथ जुड़े हैं Babu Hussain Malik, ये Government Employees Joint Action Committee के प्रेसिडेंट हैं और इनके साथ साथ ये Jammu and Kashmir All Department Clerical Association के भी प्रेसिडेंट हैं। सर, आपका स्वागत है NH1 News में। आप बताइए, जिस तरीके की घटना सामने आई और वो वीडियो जिस तरीके से वायरल हुई, क्या कहेंगे उस पर?
Thank you. सबसे पहले मैं आपका मीडिया का तहे दिल के साथ शुक्रिया अदा करता हूँ, जो हर वक्त हमारी बात को सरकार तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। ये जो मसला बिश्नाह में एक हमारा क्लरिकल कैडर से जो तअल्लुक़ रखता है, उसको जब मैंने वो वीडियो देखी, वायरल हुई, तो उसमें बड़ी बेरहमी के साथ मारा गया। मुझे लगता है कि ये तो अटैम्प्ट टू मर्डर है, कत्ल करने का इरादा, कातलाना तरीके के साथ इन्होंने अटैक किया है। मैं कहता हूँ कि अगर सबसे पहले अगर उन लोगों को कोई ऑब्जेक्शन था किसी चीज़ का, तहसीलदार बैठा है, तहसीलदार से बात कर सकते थे, डीसी है, डिप्टी कमिश्नर है, उसी से बात करते थे, डिविजनल कमिश्नर है, उससे बात कर सकते थे, उसके ऊपर भी अथॉरिटी हैं, कमिश्नर सेक्रेटरी हैं, उनसे बात कर सकते थे। लेकिन इन्होंने कानून को अपने हाथों में लेके उस हमारे क्लरिकल कैडर को ऐसे तरीके के साथ मारा। मैं कहता हूँ, मैं उसकी कंडेम करता हूँ कि इतने बुरे तरीके के साथ उसको मारा है, घसीट घसीट के उसको मारा है। ये बड़े दुख की बात है। जम्मू कश्मीर में जितने क्लरिकल कैडर है या एम्प्लॉइज़ जो है, वो इस वक्त बड़े दुख में है। और मुझे सुबह से भी तकरीबन 500 कॉलें आ गई हैं। उन्होंने कहा ये क्या मसला हुआ है। उसके बाद सेक्रेटेरिएट से भी मुझे कॉल आई है, वहाँ से भी कुछ लोग चीफ सेक्रेटरी को भी मिले हैं, जो जिस सेक्रेटेरिएट की यूनियन है। मैं कहना चाहता हूँ कि ये क्या मसला है कि उसको इतना बेरहमी के साथ मारा गया है।
तो क्या सर आपने इसमें इंक्वायर करने की कोशिश की कि वजूहात क्या थी? ज़रूर ये जो हुआ वो होना नहीं चाहिए था, वजूहात क्या थी?
सर, अब वो तो अभी जो है एडमिट है हॉस्पिटल में, उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन उसके रिलेटिव से मेरी बातचीत हुई, उसने मुझे डिटेल में बताया कि कुछ रेवेन्यू में उसका नाम की गलती थी, तो कहते उसको कहने लगा ये आप इसको, इसने एक लेडीज़ थी, उसको बोलो करेक्शन करो इस नाम को। तो इतने में उसने कहा मैं नहीं ये कर सकता, आप कहीं और ऊपर तहसीलदार को बोलो तो, तो यहाँ से ये करेक्शन नहीं होगा। तो बस इतने में वहाँ आ गए बीस पच्चीस लोग आ गए, उन्होंने उसको मारना शुरू किया, दफ्तर से घसीटा, घसीट के उसको मारा, बुरी हालत उसकी की है।
ये बड़े दुख, ये वहशियाना तरीके के साथ एक कातलाना हमला किया गया है। हम इसकी कड़े निंदों में निंदिया करते हैं और हम कहते हैं कि यहाँ डीजी साहब से और डिविजनल कमिश्नर साहब से हम कहते हैं कि इमीडिएटली उस बंदे के खिलाफ एफ I R लगनी चाहिए और उसके ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए। आइंदा इसका मतलब आज ये अटैक हुआ है, कल हमारे और किसी मुलाजिम पर अटैक होगा, ये हम कती भी किसी भी सूरत में इसको माफ़ नहीं करेंगे। हम कहते हैं कि इमीडिएटली उसके ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए जिसने ऐसी हरकत की है। हालांकि अगर उसका कोई कसूर भी था क्लरिकल कैडर का, आप उसके तहसीलदार को कर सकते थे, डीसी से बात कर सकते थे, डिविजनल कमिश्नर से बात कर सकते थे, ऊपर हायर अथॉरिटी है उससे बात करते थे, लेकिन उन्होंने ऐसे हालत उसकी की है, हम इसकी कड़े नींदों में निंदा करते हैं। हम कहते
इसमें आ, कल ही जो एक प्रेस स्टेटमेंट आती है पुलिस की तरफ से, उन्होंने कहा है कि इस पर एफआईआर लगी है और कुछ लोग अरेस्ट भी किए गए हैं। तो क्या कहेंगे, यूनियन टेरिटरी बनने के बाद जिस तरीके की एम्प्लॉयज़ की उम्मीदें थी, क्या आपको लगता है वो अभी ठीक है?
सर ये तो गुंडागर्दी है ना। अगर यहाँ यूटी जम्मू कश्मीर को बना गया है, ऐसी हरकत तो हमने कभी नहीं देखी। जो आज एक हमारे मुलाजिम को, मुझे भी, मेरी भी तीस साल सर्विस हो गई है, हमने कभी ऐसा नहीं देखा किसी ऑफिस में भी किसी मुलाजिम पर अटैक करना। ये तो हमने पहली बार देखा है। ये तो एडमिनिस्ट्रेशन ही, मुझे लगता है एडमिनिस्ट्रेशन भी लू, लूज़ है। और हम कहते हैं कि इस बंदे के साथ कड़ी से कड़ी इसको सज़ा मिलनी चाहिए और इसको चलो एफआईआर लगा है या इसको अरेस्ट किया है, लेकिन हम कहते हैं इसको सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि ये अटैम्प्ट टू मर्डर, कत्ल करने के जो एक जो प्री प्लानिंग बना के ये आए थे उसको मारने के लिए, और मारा, और इतने बुरे तरीके के साथ मारा। हम कहते हैं कि इसके ख़िलाफ़ जो है कड़ी से कड़ी जो है कार्रवाई होनी चाहिए।
तो पिछले काफ़ी दिनों से जिस तरीके से हम देख रहे हैं प्रोटेस्ट हो रहे हैं अलग अलग, अगर आप पीटीडी की बात करें या दूसरे एम्प्लॉयज़ की बात करें, रोज़ कोई ना कोई वजह से प्रोटेस्ट करना पड़ता है उनको। तो क्या देखते हैं अभी यूनियन टेरिटरी के बनने के बाद या उससे पहले तो प्रॉब्लम्स थी, यूनियन टेरिटरी बनने के बाद क्या कोई तब्दीली आई है कि वैसा ही सिस्टम है?
सर मैं एक बात बताऊं, 94 में सत्तर हज़ार डेली वेज रेगुलाइजेशन हुए थे। उस वक्त सरकार ने एक पॉलिसी बनाई थी जिनके साथ साथ पूरे हो गए हैं उनको हमने रेगुलाइज़ किया। हालांकि सरकार के पास उस वक्त पोस्टें भी नहीं थी, फाइनेंस से वो क्रिएशन भी हुई, लेकिन 94 के बाद ये सरकार लगाती गई, लेकिन उनके बारे में इन्होंने कभी नहीं सोचा कि इनको रेगुलाइजेशन करना है। किसी को डिफरेंट डिपार्टमेंट में जैसे पीएचई के अंदर पाँच सौ पर लगाए, दो इक्कीस सौ पे लगाए, पैंतालीस सौ पे लगाए, सतारह सौ पचास पे लगाए, लेकिन सरकार ने जम्मू कश्मीर के अंदर जितनी सरकारें आई हैं उन्होंने इनके लिए कोई ठोस पॉलिसी नहीं बनाई। हम ये कहना चाहते हैं एक लाख से ज़ायद जो daily wager casual labour need basis जो सरकार ने लगाए हुए हैं, सरकार ने अपनी सैलरी तो बढ़ा दी, दो दो ढाई ढाई लाख बढ़ा दी, लेकिन जब एम्प्लॉयज़ और वर्कर को देने की बात आती है उस वक्त इनके ख़जाने खाली हो जाते हैं। हम काफ़ी टाइम से ये 2000 जब हमने सिक्स पे कमीशन की लड़ाई हुई थी दो दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह में, तो उस वक्त एनसी और कांग्रेस की सरकार थी। उस वक्त के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब थे। उस वक्त हमारे साथ बैंकट हॉल श्रीनगर में एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसमें इन्होंने कहा था कुछ इशू तो सरकार ने सेटल किए, जैसे सिक्स पे कमीशन है, उसके बाद इन्हांसमेंट 58 टू 60 है, लेकिन उसमें ये डेली वेजरों का मुद्दा भी था कि हमने एक कमेटी बनाई है, वो कमेटी जल्दी ही इसकी रिपोर्ट देगी और हम इनकी रेगुलाइजेशन कराएंगे। दस साल का अरसा गुजरने के बाद कई सरकारें उसके बाद आई, लेकिन उन्होंने इनके बारे में कुछ नहीं सोचा। वोट तो ले लेते हैं, लेकिन इनके बारे में आज किसी एम्प्लाइज़ की, वर्कर की इन्होंने कभी हाउस ऑन द फ्लोर भी इन्होंने बात नहीं की। और इन्होंने हाउस ऑन द फ्लोर कहा था कि पिछले दस दस सालों में जितने लोग रिटायर हुए हैं, एक लाख वैकेंट पोस्ट हमारे पास पड़ी हुई है, लेकिन वो सरकार ने कभी आज तक एडवर्टाइजमेंट नहीं की। 2004 में सेंट्रल ने पेंशन ख़त्म कर दी। दो हज़ार दो हज़ार दस जनवरी में जम्मू कश्मीर के मुलाजमों की पेंशन ख़त्म कर दी। मैं सरकार को, सेंटर की सरकार और जम्मू कश्मीर की जो यूटी की सरकार है, मैं इनको ये पूछना चाहता हूँ, एक एमपी की और एमएलए की पेंशन क्यों नहीं ख़त्म होती? उनकी पेंशन चालू है, लेकिन जो मिडिल क्लास मुलाजम है उनकी पेंशन ख़त्म कर दी। रूल एंड रेगुलेशन हमने देखा है, जो वो बनाते हैं अपने फेवर में होते हैं, वो किसी एम्प्लॉयज़ के, किसी वर्कर के, आम आदमी के फेवर में नहीं होते।
तो क्या वजूहात देखते हैं आपकी इतनी सरकारें जाने के बाद भी जो एक मुद्दा बना हुआ है कि साठ हज़ार तो वैसे बोलते हैं, वैसे लाख से ज़्यादा फिगर है उनका, तो डेली वेजर्स की बात आप कर रहे हैं। जब बीजेपी और पीडीपी की सरकार थी उस समय भी शायद उनसे कहा गया था कि अपने कागज़ जो हैं वो वेरीफाई कराएं, जो लोग इसमें पाए जाएंगे कि जिन्होंने अपना टाइम पूरा पूरा किया उन्हें रेगुलराइज़ किया जाएगा। मगर इतनी बार वो कागज़ देने के बावजूद भी वो लोग जो है एम्प्लॉयज़ हैं, जब उनसे बात होती है तो वो काफ़ी निराश हैं, उनको घर चलाना मुश्किल हो गया।
सर, जब बीजेपी और पीडीपी की सरकार थी, एसआरओ 520 इन्होंने बनाया। हालांकि वो जो एसआरओ 520 भी बनाया वो भी उनकी फेवर में नहीं था। वो सिर्फ यही था 10 से 15 साल तक उसके वेजेस बढ़ेंगे और 15 से 20 साल और 20 से 25 साल तक उसके इतने वेजेस बनेंगे। अगर एक डेली वेजर जो है पचास हज़ार पर फिफ्टी क्रॉस कर गया है या फोर्टी से ऊपर है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ सरकार इसके लिए कोई ठोस रेगुलाइजेशन पॉलिसी बनाए। तो अगर एक बंदा वो मुलाजम मर जाता है, डेली वेजर है या कैजुअल लेवल नीड बेसिस उसकी डेथ हो जाती है, एस आर ओ फोर्टी थ्री भी उस पर लागू नहीं होता। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये यहाँ बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, यहाँ वाइल्ड लाइफ के अंदर जो डेली वेजर हैं एक साल से सैलरी नहीं मिली। यहाँ सीमेंट डिपार्टमेंट में काम करने वाले कर्मचारी हैं, पिछले सत्रह महीने से उनको सैलरी मिली हुई। जैक फाइड में पिछले ग्यारह महीने से मुलाजमों को सैलरी नहीं मिली। ये कौन सी सरकार है जम्मू कश्मीर के अंदर जो जिनको इतने टाइम से सैलरी नहीं मिलती? इस कोविड नाइन्टीन को छः महीने हो चुके हैं, ना तो ये डेली वेजर या ये कहीं ना मजदूरी कर सकते हैं इस हालात में, क्योंकि पूरा वर्ल्ड जो है दरम बरम हो गया है, लाखों लोग जो हैं इस दुनिया से चले गए हैं, लेकिन इन ये बेचारे फाका कशी की हालत में हैं। और सरकार एक तरफ से जो है जो है जम्मू कश्मीर के अंदर जो डिपार्टमेंट हमारे मुलाजम जो है दयानतदारी और ईमानदारी के साथ काम करता है, और यहाँ जम्मू कश्मीर के अंदर डिपार्टमेंटों को प्राइवेटिज़्म किया जा रहा है। आपने देख देखते हैं पीछे इन्होंने पीडीडी डिपार्टमेंट में से छः सात आठ साल पहले जो जो मीटर लगाए हैं, आज सरकार ने दो लाख स्मार्ट मीटर जम्मू कश्मीर में वो लगाने जा रही है। हम कहते हैं कि दो लाख मीटर जम्मू कश्मीर के अंदर जो सरकार लगाने जा रही है वो कंपनियों के साथ मिल के वो काम कर रही है। मैं कहता हूँ जितना वो पैसा है जो हमारा डेली वेजर जो फाके कशी की हालत में है पिछले छः महीने से, वो सैलरी उनको मिलनी चाहिए ताकि वो अपने फैमिली की अपने जो उनकी लुक आफ्टर करें। लेकिन अभी तक उनको साल साल दो दो साल या पीएचई के अंदर जो बारह वोचर का मसला बनाया है, मैं कहता हूँ अगर उनको साल में एक बार किसी फेस्टिवल पर पे मिलती है या दिवाली पर या ईद पे, तो उनके बारह वोचर कैसे पूरे होंगे? तो ये बहुत बड़ी जम्मू कश्मीर के अंदर बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। यहाँ होम गार्ड में देख लीजिए सताईस सौ रुपया उनको दिया जा रहा था, एस पी ओ यहाँ पैंतीस हज़ार जम्मू कश्मीर के अंदर लगाए, उनके साथ भी सौतीली माँ जैसा सलूक है। अगर आप एक कांस्टेबल है, परमानेंट है, आप उसको सत्तर से अस्सी हज़ार रुपया सैलरी देते हैं। एक एस पी ओ है या होम गार्ड में जो काम करने वाला हमारा कर्मचारी है उसको आप छः हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार या अठारह हज़ार रुपया दे देंगे, क्या वो अपनी फैमिली की लुक आफ्टर कर सकता है? ये बड़ी दुख की बात है। हम ये कहना चाहते हैं कि सब जम्मू कश्मीर के अंदर ऐसी पॉलिसी बननी चाहिए जो एम्प्लॉयज़ के बेनिफिट के हित में होनी चाहिए। लेकिन यहाँ एस पी को भी देखो उनके साथ क्या है, बीस बीस साल हो गए हैं, कोई नौ हज़ार कोई बारह हज़ार, तो वो कैसे अपनी फैमिली की लुक आफ्टर करेंगे? हम कहते हैं चाहे होम गार्ड में है चाहे एस पी ओज़ हैं, इनके लिए कोई सरकार जो पोस्टें एडवर्टाइजमेंट करने जाइए सबसे पहले इनको एडजस्टमेंट करना चाहिए और इनको रेगुलाइजेशन करनी चाहिए इनके लिए। अब एस पी ओ जो है या होम गार्ड वाला इनके बराबर काम करता है, कहीं उसकी क, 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 किसी ऑपरेशन में डेथ हो जाती है, ना तो उस पर कोई एस आर ओ फोर्टी थ्री लागू होता है और ना ही उसके लिए कोई इंश्योरेंस पॉलिसी है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ ये सरकार को इसके लिए कोई ठोस पॉलिसी बनानी चाहिए और इनकी रेगुलाइजेशन पॉलिसी बननी चाहिए। एन एच एम में काम करने वाले जो मुलाजिम हैं हमारे, हम कहते हैं उनके लिए कंट्रैक्चुअल टीचर और लेक्चरर आपने देखा है पिछले तीन साल तक यहाँ टेंट लगा के जम्मू प्रेस क्लब के अंदर बैठे रहे और प्रताप पार्क में उन्होंने अपना डेरा जमा के रखा। लेकिन अभी तक जम्मू कश्मीर की जितनी सरकारें आई हैं उन्होंने भी इनको जैसे आटे को चक्की में पीसा जाता है, ऐसे उनको पीसा है। और सिर्फ ये, लेकिन भगवान और अल्लाह ताला ये देख रहा है, जिन लोगों ने किया है, जिन लोगों ने इनको लगाया था, आज उनकी हालत देखो कैसी बन गई है। क्योंकि इक़्तिदार की कुर्सी पर जब ऊपर वाला बिठाता है, वो देखता है सारा कि मेरा बंदा है, अगर मेरे बंदे को आपने पैदा किया है, आप उसके साथ क्या कर रहे हो। देखो आज उनकी क्या हालत है, जिन लोगों ने ये रूल एंड रेगुलेशन, जिनको 20-20 साल से डेली वेजरों को तबाह और बर्बाद किया, आंगनबाड़ी वर्करों के लिए कोई पॉलिसी नहीं बनी, आशा वर्कर के लिए इन्होंने कुछ भी नहीं किया, रहबर खेर और रहबर ज़िला जंगलात को ये कह रहे थे तीन तीन हज़ार रुपये उनको दे रहे हैं, क्या तीन हज़ार में और पच्चीस सौ में क्या वो अपनी फैमिली की लुक आफ्टर कर सकते हैं? उससे तो दूध दूध का खर्चा नहीं पूरा होता। तो ये बड़ी नाइंसाफ़ी है। एस आर ओ ट्वेंटी फोर के तहत आपने देखा है, यहाँ मेडिकल कॉलेज जम्मू कश्मीर के जो अंदर जो खोले हैं, यहाँ कठुआ में, उधम क्या नाम है, रजौरी में, डोडा में, अनंत अनंतनाग में, बारामूला में स्टाफ इन्होंने लगाया एक साल, उसके बाद इन्होंने इस कोविड नाइन्टीन में उनको टर्मिनेट कर दिया। उन्होंने पीछे जब हड़ताल, अभी उनकी जो स्ट्रगल जारी है, और मैं ये कहना चाहता हूँ पाँच और दस रुपये में उन्होंने चाय का कप बेचा है, बूट पॉलिश का काम भी किया है, लेकिन जम्मू कश्मीर की जो यूटी की सरकार है कभी उन्होंने खबर नहीं ली। अगर एक साइड से वो एक डॉक्टर रिटायर होता है या प्रोफेसर रिटायर होता है, उसको एक लाख पे ये दोबारा रिंगेज कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा पढ़ा लिखा नौजवान है उसको क्या पॉलिश का काम कराते हैं और चाय का काम बनाते हैं? ये बड़े दुख की बात है।
तो ये थे हमारे साथ Babu Hussain Malik, और इनका कहना है कि जिस तरीके से बिश्नाह में एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय के साथ जो वहाँ पर जिस तरीके से उसकी मैन हैंडलिंग हुई, वो एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था और उसके लिए ये उसकी कड़ी मजम्मत करते हैं। और इनका कहना है कि सरकार को इस पे देखना चाहिए कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनकी किस तरीके की कंडीशन है, जो डेली वेजर्स हैं उनका मसला बड़े सालों से है और सरकार को इस पे कुछ ना कुछ जो है एक्शन लेना चाहिए। आने वाले दिनों में हम और भी लोगों से आपकी मुलाकात कराएंगे, तब तक आप जुड़े रहें NH1 News के साथ।